CM योगी के बयान और उस पर रियाक्शन के बाद कुछ सवाल उठ रहे हैं और उन सवालों को सब बिगवाल पर हम आपको दिखाते हैं और हम कोशिश कर रहे हैं जल्द जल्द रसद्दू दिन OEC को जोड़ें क्या ये बयान 2024 का polarization tool है यानि क्या इसके बाद 2024 में आप अपने उन लोगों को message दे रहे हैं आप polarize करने की कोशिश कर रहे हैं कि देखो हम यहाँ पर क्या कर रहे है court में case तो ये बयान क्यों क्यों क्योंकि मामला सब judis है तो उसके बाद इस बयान का आने का मतलब क्या है कारिकरताओं का क्या charger है ये बयान क्या कारिकरताओं में जोश भरने की कोशिश है इस बयान के बाद क्या कारिकरता इससे चार्ज होंगे और जोर शोर से चुनाओं में जुड़ जाएंगे क्या धार में चिन दावे के लिए परियाब थे ये भी एक बड़ा सवाल है जिसकी तरफ सियम योगी इशारा कर रहे है कि त्रिशूल क्या मस्जिद में होता है क्या ये दावे के लिए परियाब थे क्या इन पर कोई फैसला हम ले सकते हैं और जो सबसे बड़ा सवाल क्या मुस्लिम पक्ष भूल सुधार करेगा जो कहा है स मुस्लिम पक्ष को यहां पर खुद प्रस्ताव लाना चाहिए ये एतिहासिक भूल है जिसका सुधार होना चाहिए और हिंदू मुसल्मान क्या आगे क्या चुनाव की जीत है क्या ये असली मसला है क्या इस मसले को यहां तक लाकर खड़ा करना है कि 2024 और आने वाले कुछ में ये इतना बड़ा मुद्दा बने कि इसके साहरे जीत हासिल की जा सके ये भी कुछ यहां पर सवाल है अच्छा ग्यान वापी पर सीम योगी के बयान से पूरे देश की राजनीती गर्मा गई है समाजवादी पार्टी के सांसद एस्टी हसन क्या कह रहें अब जरा ये पर सुन लीजे पिर क्या कहें उसे मंदिर कहें अगर साड़े तीन सो साल से ममाज हो रही है तो मस्धिद नहीं कहेंगे तो क्या कहें गए देखिए ये दोहदा का निशान बना दूँ तो पार्लिमेंट को पार्लिमेंट नहीं कहेंगे, मंदिर कहेंगे, मुस्लिम तो बड़ा दिल दिखाती ही है, आपने देखा बाबरी मस्जद के मामले में, जबके वहाँ पे कोर्ट ने इसको एकसेप्ट किया कही है, कोई मंदिर के अफशेश नहीं सब कुछ एकसेप्ट करके मुसल्मानों ने बड़ा दिल दिखाया, सिर्फ इसलिए कि हमारे विबात खतम हों अभी है, दुनिया के साथ हम भी चले हैं, दुनिया इस वर्ट सूरज पे जाने की तैयारी कर रही है, हम वही मंदिर मस्जद पर अटके वे हैं पर आईए आपको एक बार फिर से सीम योगी के बयान पर रहे चलते हैं, उन्होंने त्रिशूल और देवी देवताओं की प्रतिमाओं का हवाला देकर ग्यान वापी मस्जद के मंदिर होने का दावा किया, कुछ ऐसे ही दावे हिंदू पक्षकार भी करते हैं, क्योंकि को अखरति मस्जित की दीवार पर श्रिंगार गौरी, ब्रह्म कमल, मंदिरों के खमबे जिस तरह से ये आखरतियां ही सब देखी गई, उसके अलावा मंदिरों के खमबे, हिंदू मंदिरों जैसे स्थापत तिकला और हिंदू मंदिरों के आव्शेश मौजूद होने के जी सर बोली जली वैसी साब आपने सुना होगा उत्तर प्रदेश के सियम योगी आदितनात ने काय ग्यान वापी को मस्जिद कहोगे तो विवाद होगा देखिए उत्तर प्रदेश के मुख्य मंतरी को जूड बोलने के आदत है मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ कि वो जूड बोल रहे हैं आप कह रहे हैं कि कि टेंपल वींस टेंपल ऑफ आदी विश्वेशर पापलरी नोनेस काशी इश्वना टेंपल और उसमें लिखा गए कि जो तो लिंगा है यहाँ पर जब आप 83 के आक्ट में उसको बता दिये हैं कि मंदिर कौन सी है फिर आप ये क्यों इस मसले को उठा रहे हैं आखिर कितना जूट बोलेंगे कितना नफरत पैदा करेंगे उतर पदेश के मुक्यमंतरी मुसल्मानों के तालुख से आपने देखा उस ट्रेन में वो वीडियो आया है उस ट्रेन में जो कौनस्टेबल गोली मार दिया है तीन लोगों को पैसेंजर को जो से मुसल्मान थे और वो बोल रहा है कि मयोगी का नाम ले रहा है मोडी का नाम ले रहा है क्या करना चाह रहे हैं आप भारत में मुसल्मानों का हाल आप देखिए आप खुद 83 का आइक पढ़िए कि इनका दिल नहीं भरता किया नफरत पहलाने से हमने वो कहते हैं कि दिवारे पकार पकार कर कह रहा है मुख्यमंत्री उतर परदेश को कि 91 का खानून देखो वो 91 का खानून है जिन्दा है वो जो कहता है कि 15 अगस के बाद जो भी मंदिर मस्जिद रहेगी वो रहेगी किस्सा खतम है उसमें सुप्रीम कोर्ट ने नौन रिट्रोगेशन की बात की और यह यह जुडि परदेश के मुख्यमंत्री चाहिए मुख्यमंत्री का वो एक नेरेटिव सेट कर रहे हैं एक कोड का प्रोसेस चल रहा है भाई बताईए आप क्यूं कह रहे हैं कि उक्तर पदेश के मुख्यमंत्री यह बात मकसद साफ है कि रफरत पहलाई जाए मुसलमानों पर दबाओ दाला जाए उनका दिल नहीं भड़ता क्या आपने घरों को तोड़ दिया बुल्डोजर लगा कर आपके राज में हतकडियों में लोगों को कोड में गोली मार दी जाती है और क्या चाहते हैं वह आप जुडिशल आउट्रीज कह रहे हैं वो उसको एतिहासिक भूल कह रहे वो कह रहे हैं मुस्लिम पक्ष को खुद प्रस्ताव लाना चाहिए और ये गलती सुधारी जानी चाहिए क्या गलती सुधारना चाहिए उनको सम्विधान सम्विधान का पासोलियास नहीं है उतर पदेश के मुक्य मंत्री को जो पार्लेमेंट में खानून बनाया गया उस पर उस पर अमल नहीं करेंगे जिसको सुप्रीम कोट ने बाबरी मस्जिद राम मंदिर केस में कहा कि वो स साल क्यों नहीं हम लोग एक दोजार साल पले चले जाते बुद मखब के भी लोगों को लेकर आईए बुद मखब को मानने वालों को भी एक निरेटिव सेट करना चाह रहे हैं एक मैटर सबजुडिस है कोट में हैं और मैं आपको फिर से कह रहा हूँ के 1983 का उत्तर विश्वनात एक 1983 डिफाइन करता है कि मंदिर क्या है और मंदिर का उसका सेक्शन 49 में कहा गया आप बताइए कि कभी उस मस्जिद के अंदर कोई पूज़ा हुई मस्जिद के अंदर कभी नहीं हुई एक मुक्यमंतरी रहते हुए आप इस तरह करें यह तो यह तो क्लियर क कोड़ अपना फैसला सुनाने वाला है मुक्यमंतरी तो उस उस डिस्प्यूट के पार्टी बन गए तो वो तो वो तो कंप्लीटली बाइस्ट हो गए अप इसलिए आप बात समझ में आई कि कैसे वहां के डीम ने इतवार के दिन यह लिटर लिग दिया एसाई को कि कि आप मस्जद की